नमस्कार दोस्तों, हम रामकैलाश यादव। दोस्तों, हमारे pratapgarh blogs channel में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि हमारी गाय और भैंस को अगर बेला गिर जाता है, कभी-कभी ऐसा अक्सर देखने को मिल जाता है कि बेला इतनी मात्रा में गिर जाता है, कभी इतनी मात्रा में गिर जाता है, तब हम क्या करते हैं, उस बेला को उठाकर अंदर डालते हैं, तब वो जो है अंदर नहीं जाता। कारण क्या होता है, ज़्यादा समय हो जाने के कारण उसमें हवा भरा जाती है। इतना गिरा है अगर हवा लग जाने के कारण इतना हो जाता है। फिर जब उसे अंदर डालते हैं बहुत कड़ा हो जाता है, कड़ा हो जाने की वजह से वो अंदर नहीं जाता और मात्रा भी बढ़ जाती है। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना चाहिए, किस तरह से उसे अंदर कर सकते हैं और इससे किस तरह से हम बच सकते हैं कि ये ज़्यादा समय तक रह ना पाए और, और इसे हम जल्दी डाल दें। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम नहीं देख पाते, रात के समय गिर जाता है, फिर सुबह देखने को मिलता है। तब हम जब उसे डालने लगते हैं अंदर तो वो इतना गिरा रहता है तो इतनी मात्रा में बढ़ जाता है। फिर क्या है, बहुत दिक्कत होता है, बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो आप लोगों को दोस्तों हम कुछ ऐसे जुगाड़ बताएंगे, कुछ देसी उपाय बताएंगे, जिससे अगर वो गिर गया है नीचे तो आप उस देसी जुगाड़ से उसे बहुत ही आसानी से अंदर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी बात वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लेना, ताकि दोस्तों हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे और आप देख सकें। आते हैं दोस्तों मेन टॉपिक्स पर कि हमें इसे किस तरह से करना है। सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, जैसे अगर आपके गाय या भैंस को बेला गिर जाता है या कहीं पर फूल भी कहा जाता है, तो गिरने के बाद जब भी आप देखें, जैसे कि मान लें आप समय ज़्यादा हो गया, मान लीजिए चार से पाँच घंटे, और वो इतना गिरा था और इतना हो गया है, फिर आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले आपको ये करना है कि उससे पहले साफ पानी से धुलना है। ज़्यादा हो गया है फिर भी साफ पानी से धुलना है, वहाँ पर कचरा मिट्टी उसके साथ में न जाए। फिर आपको करना क्या है कि Fitkari आप जानते होंगे, उस Fitkari, Fitkari के पानी को आप घोल करके छींटा मार सकते हैं। छींटा मारने से थोड़ा सिकुड़ जाता है और आराम से अंदर डाल सकते हैं। और जो दूसरा तरीका है वो भी अच्छा तरीका है, अगर आपको ये तरीका नहीं पसंद आता तो आप दूसरा तरीका भी आजमा सकते हैं। वो दूसरा तरीका है दोस्तों, जो आप चीनी, शुगर, गुजराती में khand कहते हैं, ये आपको लेना कितना है, जैसे इतनी मात्रा में गिरा हुआ है, अंदर नहीं जा रहा है और हवा भरा गया है, तब आपको khand यानी चीनी को बारीक पीस लेना है। पीसने के बाद उस पर थपथपा देना है चारों तरफ। उससे क्या है कि वो एक चिकनाहट आएगी उसमें। चिकनाहट आने की वजह से वो जल्दी से अंदर चला जाएगा और इस चीनी से कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, न तो आपके गाय भैंस को कोई दिक्कत होगा और वो बेला जो है आराम से अंदर चला जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों आप अगर आपके गाय भैंस को बेला की शिकायत होती है और गिर जा रहा है, अंदर नहीं जा रहा है, सूजन आ गया है, फूल जैसे गया है, ज़्यादा मात्रा में भारी हो गया है, तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा समय तक बाहर न रहे। अगर बाहर है, आपके बस की बात नहीं है, आप अंदर नहीं डाल पा रहे हैं, तब आप उसको ढक सकते हैं किसी कपड़े से ताकि उसमें हवा न लगे। ये सारी चीज़ें बचाव का उपचार है। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करते जाएं। थैंक दोस्तों वीडियो।